चलो सबसे पहले हम लोग number system से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और गाइज number system से भी स्टार्ट करने का एक रीज़न है। मैं number system से मैंने प्रीवियस ईयर प्रीवियस जो बैचेस पढ़ाए हैं उनमें number system से कभी भी स्टार्ट नहीं किया। मैं स्टार्ट किससे करता था? परसेंटेज करता था, फिर हम करते थे रेशो एंड प्रॉफिट, वो सॉरी रेशो रेशो करते थे एंड देन करते थे प्रॉफिट एंड लॉस। ये हम इस वे में चलते थे क्योंकि आगे हम कोई भी चैप्टर पढ़ेंगे तो थोड़ा बहुत परसेंटेज का पार्ट उसमें आएगा, थोड़ा रेशो का आएगा, थोड़ा प्रॉफिट एंड लॉस का आएगा। बट ये number system पढ़ाने की मैंने मेरे से एक बच्चे ने बोला था कि सर अगर हम number system पहले पढ़ते तो कुछ हमें कैलकुलेशन की ट्रिक्स आ जाती। अब इससे मेरा मतलब क्या है, जैसे हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि भाई यूनिट डिजिट कैसे निकालते, तो जब तुम यूनिट डिजिट निकालना सीख जाओगे तो तुम्हें पूरा मल्टीप्लाई किसी भी चीज़ को करने की जरूरत नहीं है। अगर तुम्हारे सामने ऑप्शंस लिखे हुए हैं तो तुम ऑप्शंस में बस देखोगे कि भाई यूनिट डिजिट सामने वाले की क्या है, ठीक है। मैं तुम्हें आगे बताऊंगा कैसे। जैसे मान लो तुम्हारे सामने क्वेश्चन आया twenty nine multiply by fifty seven और तुम्हारे इसके कुछ आंसर्स लिखे हुए हैं। आंसर्स अगर तुम्हें यूनिट डिजिट निकालना है तुम देखो कि भाई लास्ट में क्या आएगा, इसमें सेवन नाइन या सिक्सटी थ्री, लास्ट में थ्री आएगा। और कुछ ऐसे ऑप्शन है कि यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर फोर फाइव सिक्स है, यहाँ पर सेवन फाइव नाइन है, यहाँ पर टू फाइव एट है। ये मैं एक बहुत ही छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो अपन क्या देखेंगे कि भाई लास्ट में थ्री आएगा इसमें, तो यानी कि थ्री जिस ऑप्शन में वही आंसर होगा, तो हमें पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। तो ये वाली जो ट्रिक्स हैं ये हम लोग यहाँ पर सीखेंगे एंड देन आगे जो ये चैप्टर पढ़ेंगे हम वहां पर अप्लाई करेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes, sir.
ठीक है, तो इस वजह से ये चैप्टर पहले पढ़ाने का मैं, मैंने सोचा था, ठीक है। तो इसको हम लोग इस बार पहले पढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, अभी देखो इस चैप्टर में हमारा ये जो चैप्टर है ये इन चीज़ों में बेसिकली डिवाइड है। यहाँ पर हम किस किस के बारे में पढ़ेंगे, यूनिट डिजिट के बारे में पढ़ेंगे, फैक्टर्स के बारे में पढ़ेंगे, नंबर ऑफ जीरोस के बारे में पढ़ेंगे, डिविजिबिलिटी के बारे में पढ़ेंगे, रिमाइंडर के बारे में पढ़ेंगे और H C F and L C M के बारे में पढ़ेंगे। ये वैसे एक अलग टॉपिक है बट मैं इसको number system के साथ में ही पढ़ा देता हूँ, ठीक है। चलो ठीक है, यूनिट डिजिट में, और ये बेसिकली इनमें यूनिट डिजिट में भी हमारा वही एक दिन लगेगा। आप मान सकते हो कि पूरा एक एक दिन के ये सारे सब टॉपिक्स है। फैक्टर्स में हमारा एक दिन हो गया, नंबर ऑफ जीरोस में एक दिन हो गया, डिविजिबिलिटी हो गया, रिमाइंडर हो गया, H C F L C M, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे। और ये जो जो चीजें आएंगे अपन लोग देखते जाएंगे, ठीक है। और भी चीजें हुई जो इस चैप्टर में आती है, जैसे नंबर ऑफ फैक्टर्स में हम देखते हैं कि भाई ऑड फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, इवन फैक्टर्स कैसे निकालते हैं किसी भी नंबर के, सम ऑफ फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, ये सारी चीजें देखेंगे। डिविजिबिलिटी में हम लोग डिविजिबिलिटी रूल्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे तुम लोगों ने पढ़े होंगे बचपन में भी, two three five seven nine eleven, इन सबके डिविजिबिलिटी रूल क्या होते हैं। अगर हम किसी भी नंबर को किसी भी चीज से डिवाइड करते हैं, जैसे मैं डिवाइड कर रहा हूँ वन ट्वेंटी थ्री को फाइव से, तो भाई क्या रिमाइंडर आएगा, ये सारी जो चीजें रिमाइंडर की होती है वो हम लोग देखेंगे। और एच सी एफ और एल सी एम के बारे में पढ़ेंगे। अच्छा, एच सी एफ का फुल फॉर्म क्या होता है इसको भी बताएगा?
Least common factor
हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और एल सी एम क्या होता है?
lowest common
लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। चलो तो सबसे पहले अपन लोग यूनिट डिजिट के बारे में आज पढ़ते हैं, ठीक है। चलो तो देखते जाना, सुनते जाना, और जो चीज समझ में ना आए वो मेरे को तुरंत बोल देना, ठीक है। जैसे मैंने तुम्हारे सामने एक नंबर लिखा, मैंने बोला five five two seven three, मैंने पूछा कि बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या है, तो इसकी यूनिट डिजिट क्या है?
किसी को पता है यूनिट डिजिट का क्या मतलब होता है?
Three. Three. Three sir.
थ्री। इसकी यूनिट डिजिट हमारी क्या है? थ्री। कैसे पता चला? क्योंकि ये थ्री हमारी कौन सी डिजिट है? ये हमारी वंस प्लेस की डिजिट है, वंस प्लेस की डिजिट है, और ये वंस प्लेस की डिजिट को ही हम क्या बोलते हैं? यूनिट डिजिट बोलते हैं। बात समझ में आ रही है गाइस? ठीक है, ये तो सबको पता ही होगा, ones tens hundred thousand ten thousand. और हमेशा याद रखना कि भाई हम इस साइड से काउंट करते हैं, ones tens hundred thousand ten thousand. तो जो वंस प्लेस की डिजिट है वो क्या है? मेरी यूनिट डिजिट होती है। अच्छा चलो अब मेरे को एक चीज़ बताओ, जैसे मान लो मैं कोई भी नंबर्स को मल्टीप्लाई करूं, जैसे मैंने तुम्हारे सामने लिखा twenty three multiply by twenty one, और मैं पूछूं कि बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या आएगी, तो तुम लोग क्या बोलोगे, क्या आएगी इसकी यूनिट डिजिट?
Three.
थ्री आएगी। अच्छा अभी तुम मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं ये ट्वेंटी थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन में से ये टू टू हटा भी दूं तब भी कुछ फर्क पड़ेगा इस नंबर पे? यूनिट डिजिट तो इसकी थ्री ही रहेगी, बोलो आया ना?
Sir.
यूनिट डिजिट हमारी किन चीजों पे डिपेंड कर रही है? जो लास्ट में इंडिविजुअल नंबर की जो यूनिट डिजिट है उन पे ही तो डिपेंड कर रही है। मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
जैसे मैंने तुम्हारे सामने कोई बड़ा भी नंबर लिखा, जैसे मैंने ऐसे लिखा कि five one two multiply by four five two multiply by six five seven multiply by four five nine, मैंने ये लिखा। तुमने कहा कि सर जो यूनिट डिजिट आती है वो सिर्फ किससे आती है? जो हमारा यूनिट डिजिट वाला नंबर होता है हर नंबर का, उससे आती है। तो बस ये यूनिट डिजिट वाला नंबर देखो, इन सबको काट दो, हटाओ इन्हें, ये सब हटा दिया। हमारे पास क्या बचा? ये नंबर बचे। अब इनको मल्टीप्लाई करो, टू टू जा फोर हो गया, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री हो गया। अब ये सिक्सटी थ्री हुआ, हमें सिक्सटी थ्री से कोई मतलब नहीं है, हमारी जो यूनिट डिजिट है क्या है? थ्री, थ्री से मतलब है, तो यहाँ पर थ्री आ गया। फोर थ्री जा ट्वेल्व आ गया, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई? टू आ गई। मेरी बात समझ में आ रही है गाइस?
Yes.
ठीक है। अच्छा अभी मैं तुम्हारे सामने एक मल्टीप्लीकेशन लिख रहा हूँ, मेरे को यूनिट डिजिट बताना। हाँ। बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी?
Four. Sir four.
फोर होगी। देखो कैसे आया, तुमने कहा सर लास्ट लास्ट डिजिट देखो, लास्ट लास्ट डिजिट कहाँ पर है, ये रही लास्ट डिजिट। अब बस मल्टीप्लाई करो, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, यहाँ पर यूनिट डिजिट आ गई। सिक्स सेवन का कितना हो गया, फोर्टी टू हो गया, यहाँ पर यूनिट डिजिट आ गई टू, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है तो टू टू जा क्या हो गया, फोर हो गया, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई, फोर आ गई। मेरी बात समझ में आ रही है गाइस?
Yes sir. Yes sir.
ठीक है, ये हो गया। अभी ये तो हमारी हो गई मल्टीप्लीकेशन की। अच्छा अगर यही सेम चीज एडिशन भी होती, मान लो अगर जैसे मैं ट्वेंटी थ्री प्लस ट्वेंटी फोर कर रहा हूँ और मैंने बोला कि बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या आएगी, तुमने कहा सर कुछ फर्क नहीं पड़ता, हमें सिर्फ यूनिट डिजिट से ही मतलब है। थ्री प्लस फोर हो गया सेवन, यूनिट डिजिट क्या हो गई, सेवन हो गई। बात समझ में आई गाइस?
Yes sir.
ठीक है, प्लस में तो कोई डाउट नहीं है, अगर मैं कोई बड़ा नंबर भी लिखूं तो हमें प्लस ही करना है बस, बीच में जैसे हम यहाँ पर मल्टीप्लाई कर रहे थे।
Yes sir.
लेकिन अगर माइनस का देखो, जैसे मैंने तुम्हारे सामने किया सिक्सटी फाइव माइनस ट्वेंटी थ्री, मैंने पूछा यूनिट डिजिट क्या आएगी, तुम क्या बोलोगे?
One, two,
टू आएगी, ठीक है, टू आएगी। बट अगर मैं तुम्हारे सामने लिखूं कि सिक्सटी फोर माइनस फोर्टी एट, बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या आएगी?
six, six.
सिक्स, सिक्स आएगी। लेकिन अगर अपन यहाँ पर देखें कि जैसे फोर में से हम एट माइनस कर रहे हैं, यूनिट डिजिट, तुमने कहा सर हमें यूनिट डिजिट से मतलब है, यूनिट डिजिट देखो इनको हटाओ, फोर माइनस एट क्या हो गया, माइनस फोर। क्या हमारी माइनस फोर का भी यूनिट डिजिट हो सकती है, ये बताओ?
Zero sir. No sir.
नहीं हो सकती, माइनस में तो नहीं आएगी। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो हमारा नेगेटिव में आंसर आया है इसको हमें टेन से माइनस कर दो, टेन माइनस फोर, यानी कि जो इसकी रियल यूनिट डिजिट होगी वो क्या होगी, सिक्स होगी। मेरी बात समझ में आ रही है गाइस?
सर ये टेन को टेन से क्यों माइनस करा है?
ठीक है, मैं भी बता,
टेन इन क्यों लिया हमने?
मैं बताता हूँ, बताता हूँ एक सेकंड। जब भी हम सिक्सटी फोर माइनस फोर्टी एट करते हैं तो देखो माइनस में हमारा क्या रूल होता है कि अगर ऊपर वाला नंबर नीचे वाले से छोटा है तो हम लोग क्या करते हैं, इससे एक कैरी लेते हैं, बोलो आया ना। अब जब तुमने इससे एक कैरी ली तो ये नंबर तुम्हारा क्या बन गया, फोर्टीन बन गया। देन तुमने फोर्टीन में से एट माइनस किया तो तुम्हारी यूनिट डिजिट आ गई सिक्स आ गई। बट अब एक चीज देखो, यहाँ पर जब हमने माइनस किया तो हमने इससे कैरी तो ली नहीं है, बोलो आया ना।
Yes sir.
तो इसी कैरी को कवर करने के लिए अल्टीमेटली हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इसमें टेन ऐड कर रहे हैं, तो हमारा यूनिट डिजिट क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है। अभी समझ में आया जिसका ये सवाल था,
तीन आ गया।
ठीक है। अच्छा यहाँ पर बताओ किसी को कोई डाउट हो,
One.
ठीक है।
Sir, I have.
चलो मैं तुम्हारे, हाँ बोलो बोलो।
Sir, in that example, like we got the remainder 6. So we are adding or subtracting 10.
वी आर एडिंग टेन, जैसे हमारा माइनस फोर आया, so we are adding ten, then we get the remainder six. Okay, because here this minus plus becomes minus and the number ten is bigger than four, that's why we got here six of plus sign. अभी समझ में आया?
Yes, sir.
ठीक है, चलो तुम हिंदी में कंफर्टेबल नहीं हो गया?
Yes, sir, I can understand Hindi, but uh, while speaking,
Okay okay, so whenever you got any doubt you can ask in English, but here I will teach in Hindi only. Okay,
okay, sir, it's not a problem, sir. I can understand, sir, for sure, sir.
अभी मैं तुम्हारे सामने एक, एक और माइनस लिख रहा हूँ, तो मेरे को इसका बताना। अगर मैं लिखूँ seventy, seventy three minus, minus sixty nine minus minus fourteen and plus eighty nine, बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी? हमारे सामने मैंने एक क्वेश्चन लिखा है और मैं पूछ रहा हूँ इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी, बताओ।
पूरा सॉल्व करो। हाँ बताओ बताओ,
जीरो।
जीरो आ रही है। चलो देखो हमें क्या करना है, हमें आगे वाली डिजिट से कोई मतलब नहीं है, काट डालो। बचा क्या हमारे पास, three minus nine minus four plus का नाइन। तुमने कहा सर ये माइनस नाइन और ये प्लस का नाइन कैंसिल हो गया, थ्री माइनस फोर आ गया माइनस वन। अब ये माइनस वन तो कभी हो नहीं सकती यूनिट डिजिट, यानी कि प्लस टेन कर दो तो टेन माइनस वन कितना हो गया नाइन, यानी कि ये आंसर आ गया। समझे?
Yes sir.
ठीक है, समझ में आ रहा है ना? अच्छा चलो चलो अभी आगे देखो। अच्छा गाइस एक चीज और बता, हाँ बताओ बताओ,
लास्ट वाला सर ये लास्ट वाला फिर से थोड़ा सा।
देखो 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 क्वेश्चन क्या था, seventy three minus sixty nine minus fourteen plus eighty nine. कुछ भी चीज बनी रहे, कुछ भी बना रहे, तो मैं यूनिट डिजिट निकालनी है तो सिर्फ यूनिट डिजिट से ही मतलब है। इन सब की यूनिट डिजिट क्या है, थ्री नाइन फोर और नाइन। इनको अलग से लिख लो, थ्री बीच में माइनस है तो माइनस का नाइन, माइनस का फोर है, यहाँ पर प्लस का नाइन है। अब बस इसको सॉल्व करो क्या आ रहा है, तो ये माइनस के नाइन से ये प्लस का नाइन कैंसिल आउट हो गया, बोलो आया ना। थ्री माइनस फोर तुम्हारे पास क्या बचा, माइनस का वन बचा, लेकिन माइनस में तो कभी यूनिट डिजिट हो नहीं सकती, तो बस प्लस टेन कर दो, यानी कि यूनिट डिजिट क्या होगी, नाइन होगी। समझ में आया?
Sir, we should only add 10 when a negative, uh, uh, number comes, right?
हाँ, yes yes, whenever any negative numbers come then you will add ten and then you can get your desired unit digit. समझे?
सर इसमें तो कट गया ना नाइन और नाइन, एक ऐसा एग्जांपल लेके दिखा सकते हैं क्या जिसमें कटेगा नहीं, तो फिर उसको थोड़ा पता लग जाए।
अच्छा जिसमें कटे ना, देखो देखो चलो मैं एक क्वेश्चन और लिख देता हूँ तुम्हारे सामने। जैसे कोई भी हम लोग रैंडम नंबर्स ले लेते हैं, जैसे मैंने बोला one one five minus sixty four minus seventy eight minus, अब फिर प्लस का ले लो, plus one seventy three and minus twenty nine. ठीक, अभी हमें इसको सॉल्व करना है और देखना है कि भाई यूनिट डिजिट क्या आएगी। सबकी यूनिट डिजिट देखो क्या है, यहाँ पर फाइव है, बीच में माइनस का साइन, यहाँ पर फोर है, बीच में माइनस का साइन, यहाँ पर एट है, प्लस का साइन, यहाँ पर क्या है थ्री है, देन माइनस का साइन, यहाँ पर क्या है नाइन। यहाँ तक समझ में आया? बताओ भाई।
Yes sir.
हम बस इनको सॉल्व करो, सॉल्व कर तो फाइव माइनस फोर हो गया वन माइनस एट, अब ये थ्री माइनस नाइन तुम्हारा कितना हो जाएगा, माइनस का सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का सिक्स आ गया, बोलो आया ना,
Yes sir.
यहाँ तक क्लियर। अब ये तुम्हारे पास क्या हो गया, एक सेकंड, फाइव माइनस फोर हो गया वन, देन तुम्हारे पास यहाँ पर आ गया माइनस का एट, और ये तुम्हारे पास है प्लस का थ्री एंड माइनस का नाइन। ठीक है चलो, आ, plus, plus minus minus three minus nine हो गया माइनस का सिक्स, ये तुम्हारे पास आ गया वन माइनस फोर्टी एंड देन ये तुम्हारे पास आ गया माइनस का थर्टी। यहाँ तक समझे? जब भी नेगेटिव में आंसर आए क्या करना है, टेन प्लस करना है, यानी कि रिमाइंडर क्या आ जाएगा, थ्री आएगा यहाँ पे माइनस का, कुछ गलती हो रही है इधर अपन से, एक second, one one five minus four minus का एट प्लस का थ्री एंड देन माइनस का नाइन। ठीक है, तो माइनस माइनस प्लस बारह, बारह और नौ हो गया इक्कीस, आठ माइनस इक्कीस, अरे यार इसमें पता है क्या हो रहा है, देखो एक सेकंड, या मैंने अपने मन से क्वेश्चन लिखा है ना, इसमें हमारे जो नेगेटिव वाले नंबर हम लोग ऐड कर रहे हैं ना, ये इन दोनों को ऐड करने से ऊपर निकल रहे हैं। बात समझ में आ रही है? दोबारा दूसरा क्वेश्चन देखो, जैसे मैंने तुमसे बोला कि अगर हम इसमें करें one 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 seven ले लो, माइनस कर दो वन वन थ्री, माइनस कर दो इसमें से आ, या फिर थोड़ा और ले लो, इसको कर दो one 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 seven minus one one three, then हमने किया minus twenty nine and then कर दो माइनस फिफ्टी फोर। अब देखो यहाँ पर है सेवन माइनस का थ्री माइनस का नाइन माइनस का फोर, क्या हो गया सेवन माइनस थ्री हमारे पास कितना आ गया फोर, सॉरी सेवन माइनस थ्री आ गया फोर, माइनस माइनस प्लस यानी कि आ गया माइनस का थर्टीन। अब फोर माइनस थर्टीन किया तो क्या आ गया माइनस का नाइन, माइनस का नाइन आया प्लस टेन, देन आंसर तुम्हारा क्या आ जाएगा वन, समझे?
जी सर।
यस सर।
ठीक है चलो अभी आगे आ जाओ।
सर एक डाउट था।
हाँ बताओ बताओ।
अ, सर जैसे हम लोग यूनिट्स प्लेसेस पे चल रहे हैं तो इवन थ्री डिजिट्स लेके भी हम लोग माइनस टेन ही करेंगे राइट, ना कि हंड्रेड?
हाँ
ओके।
ठीक है चलो, यूनिट डिजिट में गाइस तुम्हें सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है, ठीक है। और ये नेगेटिव वाला क्वेश्चन जस्ट मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, एग्जाम्पल के लिए कि नेगेटिव वाले में भी कैसे करते हैं, ठीक है। चलो देखो, अच्छा अभी मेरे को एक चीज बताना, अगर तुम मान लो तुम्हारे पास है ten and ten raise to the power n है, एन या फिर मान लो ट्वेंटी फाइव है, तो तुम बता सकते हो इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी?
हम ट्वेंटी फाइव जो है इसको फोर से डिवाइड करेंगे हम, तो रिमाइंडर तो जीरो ही आ रहा है।
अरे
Zero zero
सिंपल सोचो ना यार, तुम लोग टेन का मल्टीप्लाई कर रहे हो, टेन मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई टेन कितने बार, ट्वेंटी फाइव बार, तो तुम्हारा नंबर आएगा वन, उसके पीछे पच्चीस जीरो, तो लास्ट में तो जीरो ही आएगा ना, तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, जीरो आएगी, समझे?
यस।
ट्वेंटी का स्क्वायर है, यूनिट डिजिट क्या आएगी,
जीरो
zero zero.
जीरो आएगी। इससे हमें क्या पता चलता है, देखो वैसे तो हमें यहाँ पर टू से कोई मतलब ही नहीं है, हमें बस ये देखना है जीरो का स्क्वायर यूनिट डिजिट क्या आ गई जीरो, वन से कोई मतलब नहीं, यूनिट डिजिट देखो जीरो की पावर ट्वेंटी फाइव, यूनिट डिजिट क्या आ गई जीरो, यानी कि कहीं पर भी जीरो की पावर एन है तो तुम्हारी यूनिट डिजिट क्या आएगी, जीरो ही आएगी, बोलो आया ना?
Yes yes.
ठीक है। अब अपन किसी भी नंबर को, अगर अपन किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं जैसे टेन से या ट्वेंटी से या थर्टी से, तो लास्ट में तो जीरो आएगा ही आएगा ना, समझ रहे हो मेरी बात क्या बोल रहा हूँ? ठीक, अच्छा अभी अगर मान लो जैसे मैंने तुम्हारे सामने लिखा इलेवन का स्क्वायर, तो इलेवन का स्क्वायर क्या होता है गाइस,
ट्वेंटी वन
वन ट्वेंटी वन, लास्ट में क्या है थ्री, मैंने लिखा इलेवन, लास्ट में क्या है वन, अगर मैंने लिखा इलेवन का क्यूब क्या होता है, वन डबल थ्री वन होता है,
Three three one.
लास्ट में क्या है वन। तो इससे भी हमें क्या पता चलना है, देखो अगर मैंने तुमसे कोई भी पूछ, कुछ भी पूछ रहा हूँ मैं, मान लो मैंने तुमसे ऐसे पूछा कि वन थाउजेंड वन और इसकी पावर ट्वेंटी फाइव, तो मैं ये आगे के वन थाउजेंड से कोई मतलब नहीं है, तो मैं सिर्फ यूनिट डिजिट देखनी है, वन की पावर ट्वेंटी फाइव, तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, वन आएगी। बात समझ में आ रही है गाइस?
Yes, yes,
Yes.
ठीक है, मैंने तुम्हारे सामने कोई ये क्वेश्चन लिखा, जैसे मैंने बोला one two five seven six zero इसकी पावर ट्वेंटी नाइन, तुम कहोगे यूनिट डिजिट क्या आएगी, आगे का सब हटा दो, लास्ट में क्या है जीरो, तो जीरो की पावर ट्वेंटी नाइन यानी कि यूनिट डिजिट क्या है जीरो। मेरी बात समझ में आ रही है ये बताओ?
yes.
Yes sir.
यानी कि अगर कोई भी ऐसा फॉर्मेट है जहां पर वन की पावर एन है तो तुम्हारी यूनिट डिजिट क्या आएगी, वन आएगी। ठीक, यहां तक समझ में आया? अच्छा, ये तुम्हारे दो नंबर्स के लिए और होता है। देखो जैसे मैंने लिखा फाइव का स्क्वायर क्या होता है गाइस,
Twenty five.
मैंने लिखा फाइव का क्यूब क्या होता है,
Five zero four.
यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट पे गौर करते जाओ। मैंने लिखा फाइव की पावर फोर यूनिट डिजिट क्या आएगी,
Five.
फाइव ही आएगी। चाहे मैं फाइव की पावर फाइव, मैं कितनी भी फाइव की पावर करूँ लास्ट में क्या आएगा, फाइव ही आएगा। मेरी बात समझ में आ रही है?
Yes.
तो अगर तुम्हारा कहीं, कहीं पर भी फाइव की पावर एन है तब भी तुम्हारी यूनिट डिजिट क्या आएगी, फाइव ही आएगी। जैसे मैंने बोला one two five five raise to the power seven sixty nine और मैंने पूछा कि बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या होगी, तो तुम क्या बोलोगे कि सर हमें इन डिजिट से तो कोई मतलब है नहीं, हमें सिर्फ देखना है लास्ट में क्या है। तो लास्ट में है फाइव, फाइव की पावर सेवन सिक्सटी नाइन और फाइव की पावर कुछ भी बनी रहे हमारी यूनिट डिजिट क्या आती है, फाइव ही आती है। मेरी बात समझ में आ रही है गाइस, ये बताओ?
Yes sir.
Yes.
ठीक है, और जो, जो बोल रहा था कि ये फोर से डिवाइड करना है, तुम भी गलत नहीं बोल रहे थे, वो साइक्लिसिटी वाला कॉन्सेप्ट है, अभी अपन आगे पढ़ेंगे। ठीक है, एकदम अभी पहले स्टार्टिंग से चल रहे हैं अपन, बात समझ में आ रही है? अच्छा चलो गाइस अब इसका बताओ, अगर मैंने लिखा सिक्स का स्क्वायर क्या आएगा,
Thirty six. Four six.
मैंने लिखा सिक्स का क्यूब क्या आएगा, फोर वन सिक्स, सिक्स की पावर फोर यूनिट डिजिट क्या होगी, सिक्स की पावर फोर यूनिट डिजिट क्या होगी, सिक्स ही होगी। सिक्स की पावर कुछ भी बनी रहे हमारी यूनिट डिजिट हमेशा क्या ही आएगी, सिक्स ही आएगी। पहले बताओ गाइस ये चारों नंबर का तुम्हें समझ में आया?
Yes.
Yes sir.
ठीक है, तो अगर कहीं भी तुम्हारे सामने कोई एक ऐसा क्वेश्चन आता है, जैसे मैं अब तुमने तुम्हारे सामने क्वेश्चन लिखता हूँ, मैंने बोला seven six nine four seven six raise to the power one twenty five seven, बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या होगी,
Six.
सिक्स होगी।
Sir.
कैसे पता चला? हमें सिर्फ यूनिट डिजिट देखनी है। यूनिट डिजिट यहाँ पर क्या है, छः, तो छः की पावर कुछ भी बनी रहे हमारी यूनिट डिजिट क्या आएगी, सिक्स ही आएगी। ठीक है, तो यहाँ पर तुम ये फोर से डिवाइड करना और इस सबसे बच जाओगे। ठीक, चलो वो मैं फोर से डिवाइड क्या करते हैं वो भी आगे बताऊंगा। ठीक है, चलो यहाँ तक सभी को समझ में आया?
Sir, what about the remaining numbers like 2, 4, 6 and all, uh, 2, 4 and all?
हाँ बताओ, धीमे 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 धीमे, अभी सारी चीजें आगे आ रही हैं, धीमे धीमे। ठीक है,
Okay, sir. Okay.
जैसे अब चलो, अब मैं तुम्हारे सामने कुछ लिख रहा हूँ, जैसे मैंने बोला four raise to the power one, क्या आएगा? फोर आएगा। फोर का स्क्वायर क्या आएगा? सिक्सटीन आएगा। फोर का क्यूब क्या आएगा? सिक्सटी फोर आएगा। फोर की पावर फोर क्या आएगी बताओ, बोलो भाई कितनी आएगी? टू फिफ्टी सिक्स। बताते जाओ यार, मैंने छोटे छोटे बता दिए, तुम बड़े बड़े बता दो। फोर की पावर फाइव क्या आएगा?
Hundred five hundred twelve.
Thousand twenty four.
One thousand twenty four, five hundred twelve नहीं आएगा, डबल नहीं करना इसका। Four raise to the power six क्या आएगा ये और बता दो last.
Four thousand ninety
Four zero nine six.
Four zero nine six, very good, ठीक है। अच्छा अभी गाइस इनकी यूनिट डिजिट पे गौर करो, देखो जब फोर की पावर वन है तो यूनिट डिजिट क्या है? फोर है। फोर की पावर टू ही तो सिक्स हो गई, जब थ्री है तो फोर हो गई, फोर है तो सिक्स हो गई, फाइव है तो फोर हो गई, फिर से सिक्स है तो फिर से सिक्स हो गई। तो तुम एक पैटर्न नोटिस कर रहे हो, पैटर्न क्या, जब भी four raise to the power n है और जब एन हमारा कैसा है, ऑड है, जब एन कैसा है, ऑड, तो देखो जैसे यहाँ पर ऑड है वन पे, थ्री पे, फाइव पे, देखो ऑड है तब हमारी यूनिट डिजिट क्या है, फोर है, बोलो आया ना।
Yes sir.
Yes.
और जब मैंने जैसे ही मैंने एन को इवन कर दिया, जैसे ही मैंने एन को इवन कर दिया तो हमारी यूनिट डिजिट क्या हो गई, सब में देखो सिक्स आ रही है, आ रही है या नहीं आ रही?
Yes, sir.
ठीक, अच्छा ये जो हमारा सेम केस होता है ये नाइन के लिए भी होता है। जैसे अगर देखो मैं तुम्हारे सामने लिखूं नाइन की पावर वन क्या हो गई, नाइन, नाइन की पावर टू क्या हो जाएगी, एट्टी वन, नाइन की पावर थ्री क्या हो जाएगी, सेवन ट्वेंटी नाइन, नाइन की पावर फोर क्या होगी, इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी, लास्ट में वन ही आएगा। नाइन की पावर फाइव करेंगे तो लास्ट में यूनिट डिजिट क्या आएगी, नाइन आएगी। नाइन की पावर सिक्स करेंगे तब भी यूनिट डिजिट क्या आएगी, वन आएगी। मेरी बात समझ में आ रही है? तो जब भी ऐसा है कि नाइन की पावर एन और एन तुम्हारा कैसा है, ऑड है, तब नाइन के केस में यूनिट डिजिट क्या होती है,
Nine.
नाइन। और जैसे ही एन इवन कर दिया तो यूनिट डिजिट क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? बोलो भाई, क्लियर ना? ठीक है चलो। अच्छा अभी गाइज एक चीज बताना मेरे को, आ, जैसे चलो मैं तुम्हारे सामने कुछ क्वेश्चन लिख रहा हूँ। One two four raise to the power five six seven plus one one nine raise to the power four five six plus one one five seven five raise to the power two fifty six and two five six raise to the power six six six. तो मैं बताना है कि इस वाले क्वेश्चन की यूनिट डिजिट क्या होगी। चलो दिमाग लगाओ और बताओ।
Six.
सिक्स आएगी, ठीक है चलो और बताओ वही बाकी।
सिक्स ही आएंगी सर।
सिक्स ही आएगी, ठीक है। चलो अभी देखो यहाँ पर फोर की पावर तुम्हारी कैसी है, यहाँ पर हमें इससे तो मतलब है नहीं, फोर की पावर ये कैसा नंबर है, ऑड नंबर है। ऑड नंबर क्या होते हैं जो टू से डिवाइड नहीं होते, इवन नंबर क्या होते हैं जो टू से डिवाइड हो जाते हैं। तो फाइव सिक्सटी सेवन मेरा टू से डिवाइड नहीं होगा यहाँ पर, यानी कि फोर की पावर कैसी है, ऑड है। मेरी बात समझ में आ रही है? यहाँ पर नाइन की पावर कैसी है, इवन है, प्लस फाइव की पावर कुछ भी बनी रहे हमारी यूनिट डिजिट क्या आएगी, फाइव ही आएगी, तो ये तो मेरे को पता है। सेम केस यहाँ पर कि सिक्स की पावर कुछ भी बनी रहे यूनिट डिजिट क्या आएगी, सिक्स आएगी। यहाँ तक समझ में आएगा ये बताओ?
Yes sir.
जब फोर की पावर ऑड होती है तो यूनिट डिजिट होती है फोर, जब नाइन की पावर इवन होती है तो यूनिट डिजिट क्या होती है, वन होती है। देन यहाँ पर फाइव और सिक्स बचा, अब इनको ऐड कर तो देखो क्या आ रही है, फोर और फाइव हो गया, five plus five ten, ten plus six sixteen, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई, सिक्स आ गई। मेरी बात समझ में आई गाइस?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है चलो अभी तो मैं एक बेहतरीन सा क्वेश्चन दूं, करोगे थोड़ा दिमाग लगाओगे?
हाँ सर। Yes sir.
ठीक है चलो मान लो ये तुम्हारा क्वेश्चन एग्जाम वाला है, ठीक है। फोर की पावर वन, देखना ध्यान से एग्जाम में क्वेश्चंस चेंज कैसे होते हैं, हमने जो चीज पढ़ी है उसी पे मैं तुम्हारे सामने क्वेश्चन लिख रहा हूँ। मल्टीप्लाई बाई नाइन का स्क्वायर, मल्टीप्लाई बाई फोर की पावर थ्री, मल्टीप्लाई बाई नाइन की पावर फोर, मल्टीप्लाई बाई फोर की पावर फाइव, मल्टीप्लाई बाई नाइन की power six, multiply by dot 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 dot, multiply by four की power ninety nine and then multiply by nine की पावर हंड्रेड। तो मैं बताना है कि इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी, ठीक है।
जीरो।
ऑप्शन ले लो। अरे करो यार करो, अभी जीरो वीरो नहीं, अरे दिमाग लगाओ, इतना आसान होता तो मैं ये बोलता कि दिमाग लगाने को। फोर फाइव सिक्स या जीरो। चलो भाई
Option C.
Very good, option C is the correct answer. बाकी बताओ भाई, बाकी लोग बोलिए भाई, नहीं आया क्या?
इधर आ रहा है कैलकुलेशन होना थोड़ा सा टाइम लग रहा है बस।
कैलकुलेशन करनी ही नहीं है इस क्वेश्चन में।
Option A.
ऑप्शन ए ठीक है, चलो ऑप्शन ए गलत है लेकिन। अच्छा गाइस ट्राई करो, ऐसा कोई है जिसको पता ही नहीं पड़ रहा कि भाई क्या कर सकते हैं इसमें?
अच्छा, जिसका सी ऑप्शन आया था सिक्स वाला, तुम बताओ तुमने कैसे किया, चलो जरा।
सो हमने पढ़ा था like four to the any odd power gives the unit digit, uh, gives the unit digit 4,
ठीक है,
और 9 to the power even gives us 1.
Okay,
So we will mul- we need to multiply 400 times. So eventually it will be 4 to the power 100. That will give us an 4 to the even power gives us unit digit 6.
ठीक है, वेरी गुड। तुमने सारी चीजें सही बोली, बस एक चीज गलत बोली और लकीली तुम्हारा आंसर भी सही है। मैं तुम्हें बताता हूँ क्या, देखो यहाँ पर देखो ध्यान से सुनो गाइस, मैंने तुम्हें क्या बताया कि जब भी फोर की पावर कैसी हो, ऑड हो, तो तुम्हारी यूनिट डिजिट क्या आती है, फोर आती है। बोलो आया ना, बताओ भाई।
Zero.
हमें अल्टीमेटली यूनिट डिजिट से मतलब है, तो फोर की पावर वन में यूनिट डिजिट क्या आएगी, फोर आएगी। अब नाइन की पावर इवन है, तो नाइन की पावर इवन जब होती है तो क्या यूनिट डिजिट आती है,
वन।
1.
वन आती है। Multiply by four multiply by one, यहाँ पर भी सेम ही आएगा, फोर की पावर ऑड यूनिट डिजिट फोर, नाइन की पावर इवन यूनिट डिजिट वन, सेम यहाँ पर आएगा फोर मल्टीप्लाई बाय वन, ऐसे ही dot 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 करके यहाँ पर भी आएगा फोर मल्टीप्लाई बाय वन। बोलो आया ना।
सर।
अब एक चीज देखो, यहाँ पर दो नंबर को मिला के फोर मल्टीप्लाई बाय वन मेरा एक फोर बन रहा है, बोलो आया ना। फोर मल्टीप्लाई बाय वन दो नंबर को मिला के मेरा एक फोर बन रहा है, फोर मल्टीप्लाई बाय वन दो नंबर को मिला के एक फोर बन रहा है। तो गाइस मेरे को ये बताओ यहाँ पर टोटल कितने फोर बनेंगे,
15. 100.
ठीक।
फिफ्टी, फिफ्टी, फिफ्टी टाइम्स फोर आएगा। तो यानी कि यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, फोर की पावर फिफ्टी, और जब फोर की पावर इवन हो तो हमारी यूनिट डिजिट क्या आती है, फोर ही आती है। तो यानी कि इस पूरे जो कैलकुलेशन है इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी, फोर होगी। बात समझ में आई गाइस? सॉरी एक सेकंड, फोर की पावर जब इवन हो तो सिक्स होती है, यानी कि यूनिट डिजिट क्या होगी, सिक्स होगी। समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है, तुमने बस जो आ, क्या नाम है तुम्हारा, जिसको हिंदी समझ में नहीं आती, मतलब बोल नहीं पाता जो,
इसको बताना सिर्फ लास्ट स्टेप है वो।
देखो यहाँ पर हमने जब दो नंबर को मिलाया तो मेरा एक फोर बना, बोलो आया ना।
सर।
यहाँ पर फिर से जब मैंने दो नंबर को मिलाया तो मेरा एक फोर बना, बताओ भाई। तो यानी कि जब मैं दो नंबर्स को कंबाइन कर रहा हूं तब जाके मेरा एक फोर बन रहा है। मेरे पास टोटल यहाँ पर नंबर कितने दे रखे हैं, हंड्रेड दे रखे हैं। तो जब हंड्रेड में से दो दो को मिला के एक फोर बन रहा है तो यानी कि टोटल मेरे कितने फोर बने होंगे, फिफ्टी फोर बने होंगे। अभी समझ में आया?
सर।
ठीक है, अब मैं फोर को फिफ्टी टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो जैसे मैं टू मल्टीप्लाई बाई टू करता हूँ तो इसको मैं क्या लिखता हूँ, टू का स्क्वायर। जब मैंने मल्टीप्लाई बाई टू किया तो अब ये क्या हो गया, टू का क्यूब, यानी कि टू को मैंने तीन बार मल्टीप्लाई किया तो टू का क्यूब। ऐसे ही मैं फोर को पचास बार मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ये फोर की पावर पचास हो जाएगी, बोलो आया ना।
और जब फोर की पावर मेरी इवन है तो यूनिट डिजिट हमारी क्या आती है? सिक्स आती है, तो मेरा ये आंसर हो गया। अभी समझे? चलो एक क्वेश्चन और दूं, ऐसा ही करोगे? दो भाई, ठीक है चलो। सेम क्वेश्चन है तुम्हारे सामने, सेम क्वेश्चन है, बस ये मल्टीप्लाई की जगह पर प्लस है, बस मल्टीप्लाई की जगह पर प्लस है, बाकी पूरा क्वेश्चन सेम है। करो जरा, ऑप्शन तुम्हारे सामने लिखे हुए हैं फोर फाइव सिक्स जीरो,
Five.
क्या आएगा? फाइव आएगा, ठीक है। बताओ भाई, बाकी और बताओ। नहीं सारी चीजें सामने है, बट देखो, हाँ वेरी गुड वेरी गुड, हाँ जीरो आएगा, जीरो आएगा।
Zero. Zero आएगा सर, जीरो।
देखो चलो, मैंने क्या बोला, बस ये मल्टीप्लाई की जगह पर प्लस है, तो यहाँ पर अब जो ये फोर मल्टीप्लाई बाय वन लिखा है, बस अब ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, four plus one plus four plus one plus four plus one, और लास्ट में ऐसे ही मेरे पास एक और आ जाएगा फोर प्लस वन। बोलो आया ना? बताओ भाई।
Yes sir.
अब ये दो नंबर को मिला के मेरा एक फाइव बन रहा है, बोलो आया ना? ये दो नंबर को मिलाकर एक फाइव बन रहा है, ये दो नंबर को मिलाकर एक फाइव बन रहा है, तो यहाँ पर टोटल कितने फाइव बनेंगे? फिफ्टी फाइव बनेंगे। बोलो आया ना? फिफ्टी टाइम्स यहाँ पर फाइव ऐड करना है। यहाँ पर मैं फिफ्टी टाइम्स फोर को मल्टीप्लाई कर रहा था तो मैंने फोर की पावर पचास लिखा, बट यहाँ पर मैं फाइव को फिफ्टी टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय पचास। बोलो आया ना?
Yes sir, yes.
तो यानी कि मेरा यूनिट डिजिट क्या आएगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय जिसके लास्ट में जीरो है, यानी कि यूनिट डिजिट क्या है, जीरो है, तो मेरा ये आंसर हो जाएगा। समझे?
Yes sir.
ऐसा कोई जिसको ये समझ में ना आया हो, ऐसे कोई है जिसको ये समझ में ना आया हो तो प्लीज बोलो।
Yes sir.
सर
हाँ बताओ।
सर मेरे पावर चला गया था सर थोड़ा, तो एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए प्लीज।
मैंने बोला था कि बस इस क्वेश्चन में क्या चेंज है कि मल्टीप्लाई जगह, मल्टीप्लाई की जगह पर हमने क्या कर दिया है, हर जगह पर प्लस कर दिया है, ठीक है। तो अब वही जो यहाँ पर four multiply by one multiply by one ये आया था, वो अब मेरा बस क्या हो जाएगा, फोर प्लस वन प्लस वन ये हो जाएगा। बोलो आया ना?
यस
बताओ भाई। अब मेरा ये एक फोर और एक वन को मिलाकर एक फाइव बन रहा है, बोलो आया ना? यहाँ पर एक, एक फोर एक वन को मिलाकर एक फाइव बन रहा है, तो टोटल कितने फाइव बनेंगे, पचास फाइव बनेंगे। ये क्लियर?
यस सर।
अब मैं यहाँ पर फाइव को कितने टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, पचास बार ऐड कर रहा हूँ। तो जैसे मैंने टू प्लस टू लिखा तो क्या आया, फोर। ये टू प्लस टू का मतलब क्या है, टू को दो बार ऐड किया तो टू मल्टीप्लाई बाय टू। अब जैसे मैं करता टू प्लस टू प्लस टू तो क्या होता, टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, यानी कि मैंने टू को तीन बार ऐड किया। अब मैं जब पांच को पचास बार ऐड कर रहा हूँ तो ये क्या होगा, फाइव मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आएगी, जीरो आएगी। अभी समझे?
ठीक है, अभी क्लियर ना गाइस? एक चीज और याद रखना, अगर कोई भी नंबर तुम्हारे सामने लिखा है एंड देन उसकी यूनिट डिजिट जीरो है, जैसे मैंने two raise to the power zero कर दिया, तो ये क्या होता है बताएगा कोई? वन होता है।
Nine.
ठीक है, याद रखना हमेशा, अगर मैंने कुछ भी लिखा है, मान लो two seven nine five raise to the power zero, क्या आएगी यूनिट डिजिट? वन, मतलब आंसर ही इसका वन है, यूनिट डिजिट क्या, समझे?
Yes, sir. Yes.
Yes sir.
ठीक है, चलो अभी तुम्हारी ये चीजें हो गई। अभी अपन पढ़ते हैं साइक्लिसिटी वाला कॉन्सेप्ट, ये साइक्लिसिटी क्या चीज़ होती है, ठीक है। तो भाई जरा मेरी बात ध्यान से सुनना। अभी जैसे मैं तुम्हारे सामने कुछ एक पैटर्न्स लिख रहा हूँ, जैसे मैंने बोला two raise to the power one क्या आएगा two, two raise to the power two क्या आएगा four, two raise to the power three क्या आएगा eight, two raise to the power four क्या आएगा sixteen, two raise to the power five क्या आएगा thirty two, two raise to the power six sixty four, two raise to the power seven one twenty eight, two raise to the power eight क्या आएगा बताओ टू फिफ्टी सिक्स। ठीक है, और लिख लेते हैं चार, two raise to the power nine क्या आएगा बताओ
S one two.
फाइव वन टू आएगा, two raise to the power ten क्या आएगा one zero two four, two raise to the power eleven क्या आएगा टू जीरो फोर एट, और two raise to the power twelve क्या आएगा
Four zero five six.
फोर जीरो फाइव सिक्स नहीं नाइन सिक्स। ठीक,
Sorry sir.
ठीक है। अभी गाइस इन सबकी यूनिट डिजिट नोटिस करो, देखो जब पावर वन है तो टू, टू है तो फोर, थ्री है तो एट, और जब फोर है तो सिक्स। फिर जैसे ये चार नंबर कंप्लीट हुए देखो ये फिर से रिपीट होने लगे टू फोर एट सिक्स, जैसे ये फिर से कंप्लीट हुए तो फिर से रिपीट होने लगी टू फोर एट सिक्स। बोलो आया ना? अभी देखो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब गाइस ये है कि कोई भी नंबर हो, जैसे कोई भी नंबर हो हमारा one two three four five six seven eight nine, कोई सा भी नंबर है, जैसे ही उसकी चार पावर कंप्लीट होती है वो नंबर अपनी फिर से पावर्स को रिपीट करने लगता है, यूनिट डिजिट को रिपीट करने लगता है।
Yes sir.
मेरी बात समझ में आ रही है? जैसे कि अभी अगर मैं मान लो ऐसे पूछता कि मान लो मैंने तुमसे पूछा कि टू की पावर थर्टीन, तो इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी, तो तुम जैसे ही टू की पावर थर्टीन लिखोगे यूनिट डिजिट क्या आएगी, टू ही आएगी। बोलो आया ना?
Yes sir.
तो मैंने ये मैंने कैसे पता किया, मेरे को पता है कि भाई हर चार चार के बाद ये रिपीट होता है, तो क्यों ना मैं इस पावर को डायरेक्ट फोर से डिवाइड कर दूं। तो जैसे ही मैं थर्टीन को फोर से डिवाइड करूंगा तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, रिमाइंडर बचा वन। अब ये जो रिमाइंडर बचा है बस वही टू के पावर के ऊपर चढ़ा दो, यानी कि टू की पावर वन और इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी टू, तो ये मेरा आंसर हो गया। बोलो आया ना?
Yes sir.
जैसे मैंने बोला तुमसे टू की पावर टू फाइव नाइन, मैंने पूछा बताओ भाई यूनिट डिजिट क्या होगी, तुमने कहा सर जो पावर है फोर से डिवाइड कर दो, टू फाइव नाइन फोर से डिवाइड किया, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, रिमाइंडर बचा वन, उतारा हमने नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, रिमाइंडर बचा थ्री। अब रिमाइंडर जो हमारा थ्री बचा, सॉरी एक सेकेंड, फोर फोर जा सिक्सटीन, रिमाइंडर बचा हमारा थ्री। अब ये जो थ्री रिमाइंडर बचा है इसको इसके ऊपर चढ़ा दो, जैसे ही टू की क्यूब हमने किया तो यूनिट डिजिट क्या आ गई, एट आ गई। बात समझ में आई गाइस?
Yes.
Yes yes.
ठीक है, तो ये सब लोग अपनी कॉपी में नोट बना के लिख लोगे। For any number, for any number its unit digit, its unit digit repeat after every power of four, every power of four, कि फोर की हर पावर के बाद, जैसे two raise to the power four किया, उसके बाद इसकी यूनिट डिजिट क्या होने लगी कि फिर से रिपीट होने लगी। तो हमें अब यहाँ पर टू हो, थ्री हो, कुछ भी हो, जैसे मैं तुमसे बोलूं कि सेवन की पावर वन फाइव नाइन और मैंने बोला कि बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी, तुमने कहा सर कुछ मत करो, ये जो वन फाइव नाइन है फोर से डिवाइड कर दो, फोर थ्री जा हो गया ट्वेल्व, रिमाइंडर बचा थ्री, उतारा हमने नाइन, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, रिमाइंडर बचा थ्री। अब जैसे ही मैं सेवन का क्यूब करूंगा मेरे को पता पड़ जाएगा कि भाई यूनिट डिजिट क्या होगी, तो क्या यूनिट डिजिट होगी
Three three.
Three, three,
Sir, three.
इसमें किसी को भाई कोई भी डाउट
No, sir, all clear.
Also
समझ में आ रहा है ना? अब एक चीज और देखो, मान लो जैसे मैंने तुम्हारे सामने ऐसे किया two raise to the power, two raise to the power मत करो, जैसे मैंने बोला three raise to the power twelve, ठीक है। अब तुमने कहा सर यूनिट, अगर हमें इसकी यूनिट डिजिट निकालनी है तो एक पावर को फोर से डिवाइड करना पड़ेगा, तो तुमने कहा सर ट्वेल्व तो फोर से कंप्लीटली डिवाइड हो रहे हैं, फोर थ्री ट्वेल्व, रिमाइंडर तो जीरो आ गया, बोलो आया ना।
Yes, sir.
तो जब भी इसकी पावर में कोई ऐसा नंबर आए जो फोर से ही कंप्लीटली डिविजिबल है, तो तुम्हें क्या करना है, बस उसकी पावर फोर चढ़े, चढ़ा देनी है। तो थ्री की पावर फोर तो यूनिट डिजिट क्या आएगी इसकी बताओ,
one one.
वन आई। तो ये हमारा आंसर। बात समझ में आई गई?
Yes sir.
Yes, sir.
ठीक है,
Sir, can you say the previous question again?
Sir,
can see the previous question. हाँ बोलो।
Can you,
yeah, please go ahead, my friend.
sir, the previous question, can you say it again? 7 raised to 159.
अच्छा इसको दोबारा बताऊं, ये कह रहे हो?
Yes, sir.
देखो जब भी हमें यूनिट डिजिट निकालनी है हमें क्या करना है, ये जो पावर हमें दे रखी है फोर से डिवाइड करके ये चेक करना है कि भाई रिमाइंडर क्या आ रहा है। तो जैसे ही मैंने वन फिफ्टी नाइन को फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर मेरा क्या आया, थ्री आया, बोलो आया ना।
Yes, sir.
अब जैसे ये रिमाइंडर थ्री आया मैंने इसको पावर के ऊपर चढ़ा दिया, तो seven raise to the power three, तो इस केस में मेरा यूनिट डिजिट क्या आएगा, मैंने सेवन को तीन बार मल्टीप्लाई किया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, तो मेरा यूनिट डिजिट क्या आ गई, थ्री आ गई, तो यानी कि ये मेरा आंसर हो गया। अभी क्लियर?
Yes sir.
ठीक है। अच्छा अभी दूसरा कोई क्या बोल रहा था वो बोलो।
अ, सर ये जो आपने क्वेश्चन लिया था सर, वो अगर ट्वेल्व आ जाए जो मतलब फोर से ही कट जाए तो उसके लिए can you please repeat that one sir, वो थोड़ा समझ में नहीं आया सर.
देखो देखो जैसे मान लो कोई भी नंबर है, जैसे मैंने तुमसे बोला seven raise to the power one hundred twelve, ये लो, ठीक है। तो हमने कहा सर कि ये जो पावर है इसको हमें डिवाइड करना है किससे, फोर से। तो हमने डिवाइड किया वन हंड्रेड ट्वेल्व को। अब तुम देखो कि ये हो गया फोर टू ज़ा एट, रिमाइंडर बचा थ्री, फिर से आ गया टू, फोर एट ज़ा थर्टी टू। तो यानी कि ये फोर से कंप्लीटली डिविजिबल हो गया, बोलो आया ना ये जो मेरे को ऊपर गिवन है।
Yes sir.
अब जब भी ये कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए तब तुम्हें बस क्या करना है, इसके ऊपर फोर चढ़ा देना है, क्योंकि ये नंबर्स हमारे सारे किससे डिविजिबल हैं, फोर से डिविजिबल है।
Yes sir.
तो यानी कि हम क्या कर रहे हैं, अल्टीमेटली पावर उसकी फोर टाइम्स ही तो कर रहे हैं, बोलो आया ना।
Yes sir.
तो बस अब इसकी यूनिट डिजिट चेक कर लो। तो सेवन के क्यूब की यूनिट डिजिट आई थी थ्री, इसमें एक बार और सेवन का मल्टीप्लाई करना है, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। अभी समझ में आया?
Yes sir. Yes.
बताओ भाई बाकी और बताओ, अभी यहाँ पर और किसी का डाउट हो गई? बताओ गाइस क्लियर? अच्छा ये चीज, ये चीज जैसे मैं तुमसे बोलूं कि नाइन, वन सेवनटीन की पावर सेवन फाइव वन, तो ये चीज सेम ही है अल्टीमेटली, हमें इस वन से कोई मतलब नहीं है। अगर यूनिट डिजिट निकालनी है तो अल्टीमेटली मेरे को सेवन की पावर सेवन फिफ्टी वन देखना पड़ेगा क्या यूनिट डिजिट आएगी। फिर वही सेम चीज, पावर को फोर से डिवाइड करो, देन उसकी पावर रिमाइंडर जो भी आए वो चढ़ाओ एंड चेक करो यूनिट डिजिट क्या आ रही है। बात समझ में आ रही है? बताओ भाई,
Yes sir.
क्वेश्चन लिखूं करोगे?
Yes sir.
ठीक है चलो इसको जरा करना। हम्म, जैसे मैंने लिखा तुम्हारे सामने two three two raise to the power three hundred fifteen plus four one seven raise to the power twenty one plus three one three raise to the power one one four five, ठीक है, एंड प्लस, चलो इतना ही है, ठीक। बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी? बस एक और डाल लो इसमें, five raise to the power five.
और सेवन।
और बताओ भाई बाकी
फिर ये अपना कर्सर हटाना, फाइव की पावर क्या था?
फाइव की पावर फाइव है यार, इतना टाइम क्यों लग रहा है गाइस?
आंसर सेवन आएगा।
सेवन। ये तो देखो तुम्हें पता ही है कि यार फाइव की पावर कुछ भी बनी रही यूनिट डिजिट यहाँ पर तो क्या आएगी, फाइव ही आएगी, तो यहाँ पर तो डिवाइड डिवाइड करने की मेरे को जरूरत है। अब यहाँ पर तुम्हारा क्या दे रखा है, थ्री की पावर समथिंग दे रखा है, हमें आगे वालों से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है। तो ये वन वन फोर फाइव को डिवाइड करो फोर से, तो क्या रिमाइंडर आएगा, फोर टू ज़ा एट, थ्री उतारा, फिर फोर, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फिर हमने उतारा टू, फिर फाइव, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, तो रिमाइंडर क्या बचा वन। तो थ्री की पावर वन यानी कि यूनिट डिजिट क्या आएगी, थ्री आएगी, बोलो आया ना, बताओ भाई। सेवन की पावर ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन को फोर से डिवाइड करोगे रिमाइंडर वन बचेगा, यानी कि यहाँ पर तुम्हारा क्या आ गया सेवन की पावर वन, तो यूनिट डिजिट क्या आ गई सेवन। अब यहाँ पर चेक करो, यहाँ पर टू की पावर थ्री हंड्रेड फोर्टीन है, तो जब इसको फोर से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या बचेगा, वन बचेगा, यानी कि यहाँ पर टू की पावर वन तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आया?
Yes sir.
अब ये क्या हो गया, पाँच छः सात आठ नौ दस और सात सत्रह, यानी कि सत्रह, तो यूनिट डिजिट क्या है सेवन, ये तुम्हारा आंसर हो गया। अभी किसी को कोई डाउट नहीं है यूनिट डिजिट वाली चीज में?
No sir.
ठीक है, अच्छा एक चीज और देखो भाई, लास्ट चीज बची है ये, फिर तुम्हारा यूनिट डिजिट वाला पूरा कॉन्सेप्ट खत्म। जैसे मैंने बोला twelve multiply by five multiply by one one seven one nine five seven multiply by two multiply by five multiply by seven six nine seven, बताओ भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या आएगी?
Zero.
वेरी गुड, जीरो आएगी। अब जीरो कैसे आई? तुम देखो यहाँ पर ये फाइव मल्टीप्लाई बाय टू है, तो ये क्या बन गया, एक टेन बन गया, बोलो आया ना, बताओ भाई।
Yes sir.
अब जैसे ही टेन बना, टेन का मैं किसी भी चीज से मल्टीप्लाई करूं तो यूनिट डिजिट क्या आएगी, जीरो ही आएगी। समझ रहे हो मेरी बात या नहीं, बताओ भाई।
Sir.
ठीक है, तो बस ये देखना है कि कहाँ पर लास्ट में जीरो बन रहा है। अगर जैसे यहाँ देखो, यहाँ पर यही दोनों को मल्टीप्लाई करने बन गया था, ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय फाइव क्या हो गया सिक्सटी, यानी कि लास्ट में जीरो। अब जिस भी नंबर के लास्ट में जीरो है किसी से भी मल्टीप्लाई करो वो लास्ट में क्या देगा, जीरो ही देगा। बात समझ में आ रही है?
Yes sir.
ठीक है, तो इसको दिमाग में लेके चलना है। ठीक, चलो आगे आ जाओ। आ, ये कुछ बेसिक क्वेश्चन है, इनको करो, वैसे तो हम कर ही चुके हैं ये सब, बताते जाना। पहले वाले की क्या आएगी unit digit?
Zero.
Very good, zero. Notice करो गाइस, नोटिस करो, देखो यहाँ पर ये फाइव और एट दिख रहा है, फाइव एट ज़ा फोर्टी हो गया, मतलब इन दोनों ने लास्ट में जीरो बना लिया, किसी से मल्टीप्लाई करो जीरो ही आएगा। इसका बताओ।
Zero.
Very good, अभी देखो ये एट्टी वन से लेके एट्टी नाइन तक लिख रखा है, तो बीच में यहाँ पर एट्टी फाइव भी आएगा।
Zero.
अब एट्टी फाइव का जैसे ही तुम एट्टी टू यानी कि फाइव टू द टेन, लास्ट में जीरो बन गया, जीरो आ गई यूनिट डिजिट। इसका बताओ।
Eight eight eight.
Eight, very good. ये हो गया थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, यूनिट डिजिट आ गई फोर, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, यूनिट डिजिट आ गई टू, फोर टू ज़ा एट, आंसर आ गया एट। समझ में आया गाइस?
Yes sir.
Yes. Yes sir.
आगे आ जाओ, इसका बताओ भाई क्या आएगा answer. Find the unit digit of the product of all the prime numbers. थोड़ा सा दिमाग लगाओ, पहले तो सोचो प्राइम, हाँ very good.
Zero.
Prime numbers, prime numbers guys कौन कौन से होते हैं? टू होता है, थ्री होता है, फाइव होता है, सेवन होता है, नाइन होता है, डॉट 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 ये चलते चले जाते हैं। लेकिन जैसे ही तुम इनका मल्टीप्लाई करोगे तो टू मल्टीप्लाई बाय फाइव हो गया टेन। अब टेन का किसी से भी मल्टीप्लाई करो क्या आएगा? यूनिट डिजिट जीरो ही आएगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। सभी को पता है प्राइम नंबर्स क्या होते हैं, ऐसा तो कोई नहीं है जिसको ये नहीं पता प्राइम नंबर्स क्या होते हैं। सॉरी, नाइन हमारा प्राइम नंबर नहीं है। बताओ भाई ऐसा कोई है जिसको ये ना पता प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? देखो प्राइम नंबर सारे वो नंबर्स होते हैं जो कि सिर्फ अपने आप से, खुद से और वन से डिविजिबल हो। जैसे हमारा नंबर है सेवन, अब सेवन अकेला वन से डिविजिबल है और सेवन से डिविजिबल है, और किसी से तो डिविजिबल नहीं है, बोलो आया ना।
Yes sir.
तो ये हमारा कैसा नंबर होता है? प्राइम नंबर होता है, ठीक है। चलो अच्छा, अभी मैं तुम्हारे मेरे को बताना नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं,
It starts from one.
कौन से होते हैं? वन टू थ्री फोर फाइव, बाद में कर लेना ना, ना बाद में कर लेना, सॉरी गाइस। देखो वन टू थ्री फोर फाइव और ये कब तक हमारे चलते हैं? इन्फिनिटी तक चलते हैं, ठीक है। अगर हम होल नंबर्स की बात करें तो होल नंबर्स हमारे कहाँ से स्टार्ट होते हैं?
So zero.
Very good, whole numbers हमारे होते हैं zero one two three four five dot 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 till infinity, ठीक है। ये चीज़ याद रखना गाइस, ठीक है। नेचुरल नंबर्स हो गए, होल नंबर्स हो गए, प्राइम नंबर्स मैंने तुम्हें बता ही दिया, ठीक। चलो आगे आ जाओ। आ, चलो ये देखो, इसका बताओ भाई क्या आएगा आंसर। अब ये छोटे छोटे क्वेश्चन है,
Nine आएगा इसका नाइन।
नाइन आएगा। देखो तो मैं सिर्फ मतलब किससे यूनिट डिजिट से, थ्री की पावर फोर्टी सिक्स है। अब फोर्टी सिक्स को तुम फोर से डिवाइड करोगे क्या बचेगा? रिमाइंडर टू बचेगा, तो थ्री का स्क्वायर यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई? नाइन आ गई। सभी को समझ में आया? ऐसा कोई है जिसको समझ में ना आया हो और वो फिर भी हाँ बोल रहा है तो भाई अपने साथ धोखा कर रहे हो। सभी को समझ में आया ना, ये बताओ?
Yes sir.
ठीक है, आगे आ जाओ। अच्छा गाइस एक सेकंड, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा दिमाग लगाना। ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, thirty two raise to the power thirty two raise to the power thirty two, और ये तुम्हारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, ठीक। थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करो, इसमें क्या कर सकते
सर इनको पावर में पार्ट पे लिख सकता हूँ शॉर्ट टर्म में।
करो करो, तुम मेरे को आंसर बताओ।
Sir two.
गलत है।
Sir six six.
सिक्स सही है, वेरी गुड। देखो देखो गाइस, तुम्हारे सामने अल्टीमेटली ये लिखा क्या हुआ है, देखो तुम्हें यूनिट डिजिट से मतलब है तो इस थ्री का तो कोई मतलब है नहीं। अल्टीमेटली ये two raise to the power thirty two raise to the power thirty two तुम्हें ये सॉल्व करना है। तो अगर तुम ध्यान से देखो गाइस, तो टू अगर यहाँ पर thirty two raise to the power thirty two है तो इसका मतलब क्या है, ये कुछ इस तरीके से thirty two multiply by thirty two multiply by thirty two dot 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 multiply by thirty two, बोलो आया ना,
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है। अभी आगे तो देखो सबसे पहले हमें क्या चेक करना है कि भाई क्या ये जो नंबर लिखा है मेरे सामने ये फोर से डिविजिबल है या नहीं है। तो मेरे को बताओ भाई क्या ये फोर से डिविजिबल है?
हाँ सर एन।
ये बिल्कुल फोर से डिविजिबल है। तो जब भी नंबर फोर से डिविजिबल है तो तुम्हें क्या करना है, ऊपर फोर चढ़ाना है। टू की पावर फोर क्या होती है, सिक्सटीन, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई, सिक्स आ गई, आंसर हो गया। समझे? कोई डाउट किसी को बताओ, पूछो।
और सर ऐसे ही स्क्वायर का एक और एग्जांपल दे दीजिए ना जिसमें सेम डिजिट रिपीट हो रही हो।
हाँ, जिसमें सेम डेट रिपीट हो रही हो, एक और एग्जांपल, ठीक है।
सर
देखो हाँ बताओ।
सर सर मैंने ऐसा किया था कि जो सबसे ऊपर वाला थर्टी टू है उसको सर मिडिल उसको सर मैंने फोर से डिवाइड किया तो वो जीरो आया।
हाँ हाँ ना ना ना, देखो मैं तुम्हें बताता हूँ, ये सबसे ऊपर वाले को यहाँ पर डिवाइड करने का मतलब नहीं, अल्टीमेटली यहाँ से हमें स्टार्ट करना है, नीचे से हम स्टार्ट करते हैं। तो नीचे वाले को हमने सेम रहने दिया, एंड मैंने इस पूरे को देखा तो ये क्या है, ये थर्टी टू की पावर ऐसे कुछ इस तरीके से है, समझे? तो फिर हमें इस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक। अभी बताओ।
सर तो जो मैंने थर्टी टू और सर जो मैंने ऊपर के दो थर्टी टू लिए थे तो सर पहले सॉल्व तो उनको करेंगे ना?
हम्म। उनको भी सॉल्व कर सकते हो। देखो जैसे तुम डायरेक्ट यहाँ पर दिमाग लगा लो कि भाई ये जो थर्टी टू की पावर थर्टी टू है ये तो फोर से डिविजिबल होगी ही होगी, बोलो आया ना।
यस सर फोर से डिविजिबल होगी तो सर वो ऊपर वाला जीरो हो जाएगा। तो थर्टी थर्टी टू का
जीरो जीरो से हमें तो कोई मतलब ही नहीं है ना। जैसे टू की पावर फोर भी है तो ये फोर से पावर डिविजिबल है तो इसका मतलब ये थोड़ी हम टू की पावर जीरो कर देंगे ये वन हो जाएगा, ये थोड़ी करते हैं। जब डिविजिबल हो तो हम फोर की पावर को फोर ही रहने देते हैं। यहाँ पर जैसे ये डिविजिबल है तो हमने क्या किया, बस फोर लगा दिया इसकी जगह और चेक कर लिया यूनिट डिजिट क्या है। अभी समझे?
ठीक है सर।
ठीक है, चलो आगे आ जाओ। आ, इसका बताओ।
Jab the wrong west John does the wizard of chop one chop
मन में मन में मन में मन में भाई
So six B.
बी आ रहा है। चलो देखो हमें इसको सॉल्व करना है कि भाई इसकी यूनिट डिजिट क्या आ रही है, करो सॉल्व। इसको हटाओ, थ्री की पावर ट्वेंटी थ्री, तो ट्वेंटी थ्री को जब तुमने फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर क्या बचेगा, थ्री, यानी कि तुम्हारे पास ये यहाँ पर ये बचा, माइनस करो। इसको हटाओ, सेवन की पावर थर्टी एट, यहाँ पर तुम्हारे पास क्या बचेगा यूनिट, वो रिमाइंडर क्या बचेगा, टू बचेगा। इसको हटाओ, सिक्स की पावर कुछ भी बने रहे, तुम्हारी यूनिट डिजिट क्या होती है, सिक्स ही होती है, बोलो आया ना, बताओ भाई।
Yes sir.
Yes sir.
थ्री का क्यूब यूनिट डिजिट क्या आएगी,
Seven.
Nine.
Seven.
Seven. Seven sorry answer.
सेवन का स्क्वायर यूनिट डिजिट क्या आएगी,
Four.
Nine.
9.
फोर किसकी आ रही है भाई, सेवन के स्क्वायर में यूनिट डिजिट
Nine.
अरे सॉरी सॉरी नहीं सॉरी।
प्लस सिक्स, सेवन माइनस सिक्स हो गया, माइनस सेवन माइनस नाइन हो गया, माइनस का टू प्लस का six, minus plus minus six minus two four, या समझे?
Yes sir.
यस।
आगे आ जाओ।
सर स्क्वायर वाला एक क्वेश्चन और बता दीजिएगा।
कौन सा स्क्वायर वाला,
सर इसके पहले। सर वो to the power to the power जैसे थर्टी टू टू दी पावर, हाँ सर ये वाला मतलब ऐसे ही सेम एग्जाम।
एक और बता दूं। अच्छा ठीक है चलो ये देखो
यस।
Sir sir question यहाँ पे मॉडिफाई इनको हो सकता है, यहाँ तो पावर सेम तो यहाँ पे अलग भी हो सकती है।
क्वेश्चन कुछ भी देखो, बेसिक क्या है कि भाई बस तुम्हें ये चेक करना है कि ये यहाँ पर डिविजिबल है फोर से या नहीं है, ठीक है। और अगर ऐसा क्वेश्चन वो देगा तो वो यहाँ पर ऐसा क्वेश्चन कभी नहीं देगा कि इसको ऐसे कर दे थर्टी टू की पावर थर्टी वन ये थर्टी वन, ये कभी नहीं आएगा एग्जाम में। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि ये कर ही नहीं सकता कोई बंदा, मतलब इसके यूनिट डिजिट ऐसे डिटरमाइन नहीं कर सकते कि ये थर्टी टू की पावर थर्टी वन की पावर थर्टी वन, समझ रहे हो मेरी बात? तो यानी कि तुम्हें थर्टी वन को इतने टाइम्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। मेरी बात समझ में आ रही है गाइस, क्या बोल रहा हूँ? ठीक है, तो वो कुछ इस तरीके से ही देगा कि या तो नंबर तुम्हारा फोर से डिविजिबल हो या फिर और तरी-, कुछ और तरीके से हो जहाँ, जहाँ से वो फोर से डिविजिबल आ जाए, तब जाके तुम इस तरीके से करोगे, समझे?
Yes sir.
ठीक, बाकी, बाकी इस तरीके के क्वेश्चन तुम्हारी प्रैक्टिस शीट में भी काफी डले हैं, ठीक है, तो उस, वहाँ से कर लेना तुम, ठीक। आ, इसका करो, इसका करो, वही क्या आएगा, इसमें तो कुछ नहीं करना।
Four B.
चलो देखो यहाँ पर क्या है, वन की पावर समथिंग यूनिट डिजिट क्या होगी, वन। यहाँ पर भी वन की power something unit digit one, minus six की पावर कुछ भी बनी रही यूनिट डिजिट सिक्स, फाइव की पावर कुछ भी बनी रही यूनिट डिजिट फाइव, सिक्स की पावर कुछ भी बनी रही यूनिट डिजिट सिक्स प्लस नाइन। अब बस ये सॉल्व कर लो, ये हो गया तुम्हारे पास वन प्लस वन टू, ये माइनस प्लस माइनस, तो माइनस सिक्स में से फाइव गया यानी कि आ जाएगा माइनस का वन, माइनस प्लस माइनस यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, सिक्स में से न-, मतलब नाइन में सिक्स गया तो थ्री, टू माइनस वन हो गया वन प्लस थ्री यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई, फोर आ गई, ये आंसर हो गया। समझ में आया गाइस?
Yes sir, yes.
Yes sir.
इसके आगे अपन लोग कल करेंगे, ठीक है। अच्छा ये, ये वैसे मैं आपको बतानी है, ये कल बताऊंगा तुम्हें, कुछ सीरीज होती हैं, ठीक है। चलो अभी देख लो। देखो गाइस ये तीन सीरीज तुम्हें याद करनी पड़ेंगी, ठीक। देखो जैसे अगर अपन कोई भी one plus two plus three plus dot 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 ये करते हैं एन टाइम्स, तो इसका क्या रिजल्ट होता है पता है किसी को? किसी को पता है क्या इसका क्या रिजल्ट होता है?
N plus one by two, n plus one,
N n plus one upon two,
n n plus one one by two.
ये लिख दिया n n plus one upon two. अगर ये वाली सीरीज हो वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square plus dot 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 plus n का स्क्वायर, तो ये हमारा किसके बराबर होता है ये पता है किसी को? ये होता है हमारा n n plus one two n plus one upon six. इसको नोट कर लो गाइस, ये तीनों को याद होनी चाहिए ये कल तक। अगर मैंने लिखा वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का cube plus dot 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 plus n का क्यूब, तो ये हमारा बराबर होता है n n plus one upon two इसका होल स्क्वायर। बताओ भाई ये चीज़ें समझ में आई?
जी।
ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये हमारी दूसरी वाली सीरीज है, ये जो तुम्हारे सामने रखी है दूसरी वाली सीरीज है, ये हमारी किसके बराबर होती है, n n plus one two n plus one upon six के। तो मेरे को गाइस ये बताओ यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है,
Yes.
थर्टी थ्री, जो यहाँ पर लास्ट नंबर है यही एन की वैल्यू है, यानी कि thirty three, thirty three plus one और two multiply by thirty three plus one divided by six. तो ये तुम्हारे पास हो गया thirty three multiply by thirty four multiply by two three या थर्टी, सॉरी ये हो गया थर्टी थ्री टू जा sixty six plus one sixty seven divided by six. अब इसको डिवाइड करो, टू थ्री जा सिक्स, टू सेवनटीन जा थर्टी फोर, थ्री इलेवन जा। अब चेक करो यूनिट डिजिट क्या आएगी, सेवन सेवन जा forty nine, nine multiply by one यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ गई, नाइन आ गई। तो तुम्हारा ये आंसर समझ में आया गाइस?
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
चलो भाई अभी एक क्वेश्चन और देता हूँ, इसको घर से करके लाना। वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का क्यूब, तुम्हें यूनिट डिजिट निकालनी है, plus dot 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 plus thirty three का क्यूब, इसकी यूनिट डिजिट निकाल कर लाना, ठीक है। चलो अभी क्लास में ही रहना सारे, एक सेकंड।
Sir, will you share the PDF?
Answer.
That PPT, sir?
क्या क्या
Will you share the PPT in the group?
आई विल, uh, मैं ये जो ये वाली जो पीपीटी है ना, जहाँ पर अपन लोग ये एनोटेशन वाली अभी लिख रहे हैं, ये जब चैप्टर खत्म हो जाएगा तब मैं तुम्हारे साथ शेयर करूँगा, ठीक है। अगर तुम लोग चाहो तो ये जो पूरी क्लासरूम शीट है ये बिना एनोटेशन के जहाँ पर मैं ये सॉल्व कर रहा हूँ ये मैं शेयर कर सकता हूँ तुम्हारे साथ, समझ रहे हो मेरी बात?
So once after completing this, then only you will be sharing this.
जब ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तब ये जो क्लासरूम एनोटेशन वाली पीडीएफ है जहाँ पर ये मैं सॉल्व कर रहा हूँ और जो ये आंसर निकाल के अपन टिक मार्क कर रहे हैं, ये पूरी चीज जब चैप्टर खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं तुम्हारे साथ शेयर करूंगा, समझे?
Okay, sir. Sir, can you just show then, uh, the questions from 1 to 5? Like I have missed two, three questi-, uh, two questions in between.
अरे तुम, तुम्हारे साथ रिकॉर्डिंग तो शेयर होगी यार, वहां पर स्क्रीनशॉट ले लेना, वहां से देख लेना, ठीक है।
Okay, sir.